हेलो गाइज वेलको बैक तो मैं यूट्यूब चानल तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली उप्टूथ कस्टड की रेसिपी मैंने एक बाउल में एक लीटर दूर दाल दिया है और उसके बाद मैंने एक कटोरा चीनी समें आट किया है और हलका सा मैंने इसे मिक्स कर दिया है अगर आपको मीठा जादा पसंद है तो आप साथ शेयर कर सकते हैं और दूसरी तरफ मैंने एक बाउल में थंडा दूद ले लिया है आप नॉर्मल दूद भी ले सकते हो और उसमें मैंने कस्टड एड़ किया है तो मैंने मेरी यहां प कस्टड में वैनिला फ्लेवर ही जादा अच्छा रहता है तो आप भी वैनिला फ्लेवर का ही कस्टड लीचेगा तो मैंने इसी मिक्स कर लिया है और हमारा जो दूद है वह बहुत जादा गरम हो चुका है तो उसमें मैं धीरी धीरी कस्टड को डालते हुए मिक्स कर रहना है और फ्लेम को मैंने हाई कर लिया है तो जब आपकी दूद पूरी अच्छे से गरम हो जाए उसके बाद ही आप इसमें कॉस्टड एड़ करिएगा और इसे आप अच्छे से मिक्स करते रहे है तो अब यह देखे इस पर उबाल आ चुका है तो हम गैस को कर देंगे बंद है और आप इसको डीप फ्रेजर में रख सकते हो या पर नॉर्मल प्रिज में भी रख सकते हो और मैंने आप इसमें अपने मन पसंद के फ्रूट्स अड़ कर लिया है तो जो भी पसंद आप वड़ी डालिएगा और बस ड़ूट के हम इसको मिक्स कर लीजिए अर यह दी कि हमारा जो फ्रूट का स्टेड है वो रेडी है तो फटा फट से आप रेड कलर के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर दीजे और पटना कीशन चैनल के मेंबर बन जाए और जो बगल में बेल आइकन है उस पर क्लिक करके ओल पर दबा दीजेगा ताकि मेरी सारी निव वीडियो क की नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुचे और आप वीडियो में जाकर आप मेरी पुरानी वीडियो भी लेख सकते हैं